नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए इस वीडियो में हम ऊष्मा चालकता के नियम के बारे में समझेंगे। इसे समझने से पहले हमें जानना होगा कि ताप प्रवणता क्या होती है। तो चलिए ताप प्रवणता के बारे में जानते हैं। तो मान लीजिए कि हमारे पास एक धात्विक छड़ है जिसकी लंबाई हमें दी गई है L, ठीक है, तो इसकी लंबाई है L और इस छड़ में इस तरफ से ऊष्मा दी गई है और इस तरफ से ऊष्मा क्या हो रही है, निकल रही है। क्या इतनी बात समझ में आई? मान लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर जो टेम्परेचर या ताप है वो थीटा वन है और यहाँ पर थीटा टू है। क्या इतनी बात समझ में आई? ठीक है। अब मान लीजिए कि यहाँ पर किसी अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल पर, मान लीजिए यहाँ पर जो ताप का मान है वो है थीटा और उसी के थोड़ा सा ही आगे जा, मान लीजिए यहाँ पर जो अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल है इसके ताप का मान, यानी यहाँ पर जो ताप का मान है, मान लीजिए ये हमें दिया गया है थीटा माइनस डेल्टा थीटा। ऐसा क्यों? क्योंकि ऊष्मा यहाँ से दी जा रही है तो ये गर्म सिरा होगा और यहाँ पर थोड़ा सा सिरा ठंडा हो, यानी कि हम जैसे जैसे इधर को बढ़ते जाएँगे तो क्या होगा, जो ताप का मान है वो घटता जाएगा। इतना तो आपको पता ही है। अब देखिए, मान लेते हैं कि इन दोनों अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल के जो बीच की दूरी है वो है डेल एक्स। तो क्या आपको अभी तक ये डायग्राम समझ में आया जो मैंने यहाँ पर लिखा, जो भी मैंने यहाँ पर मेंशन किया है, क्या आपको समझ में आया ये क्या है?
यदि हाँ तो चलिए अब बढ़ते हैं ताप प्रवणता की ओर। हमें समझना था कि ताप प्रवणता क्या होती है। तो देखिए, दो पृष्ठों के मध्य दूरी के सापेक्ष ताप परिवर्तन की दर को ताप प्रवणता कहते हैं। यानी कि दो जो पृष्ठ हैं उनके मध्य दूरी के सापेक्ष, इंपॉर्टेंट ये है कि किसके सापेक्ष हम देख रहे हैं। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जैसे जैसे दूरी बढ़ रही है वैसे वैसे ताप में किस प्रकार से परिवर्तन हो रहा है। ठीक है, तो देखिए अब यहाँ पर ताप प्रवणता का सूत्र क्या आप में से कोई मुझे बता सकता है? यहाँ पर जो मैंने आपको परिभाषा दी और अभी जो समझाया कि ताप प्रवणता क्या होता है, आप इसके हिसाब से सोचिए कि ताप प्रवणता का सूत्र क्या होना चाहिए। तो ये देखिए, हमें देखना है दो पृष्ठों के मध्य दूरी के सापेक्ष, मैंने यहाँ पर क्या एक चीज मिस कर दी है, यहाँ पर आएगा ताप में परिवर्तन। ठीक है, तो हमें क्या देखना है, हमें यहाँ पर ताप में परिवर्तन देखना है, तो उसे हम क्या कहेंगे, डेल्टा थीटा अपॉन किसके सापेक्ष देखना है, ये देखिए दूरी के सापेक्ष, यानी कि अपॉन में क्या आएगा, दूरी आएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यदि मैं इन दो अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल की बात करूं तो इन दोनों में जो ताप में परिवर्तन है वो कितना है, डेल थीटा। तो यहाँ पर आ गया डेल थीटा, और इन दोनों के मध्य दूरी कितनी है, डेल्टा एक्स है। तो ये हमें मिल गया ताप प्रवणता। लेकिन हमने यहाँ पर देखा कि दूरी के साथ साथ ताप जो है वो घट रहा है, यानी कि यहाँ पर अभी नेगेटिव साइन भी आना चाहिए। ठीक है, आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कि यहाँ पर तो थीटा है ताप, और जैसे ही थोड़ी दूरी बढ़ी तो थीटा माइनस डेल थीटा हो गया। तो यहाँ पर आप लिखेंगे नेगेटिव क्यों आया, क्योंकि ताप दूरी के साथ घटता है। तो ये आ गया ताप प्रवणता का सूत्र। यहाँ पर जो नेगेटिव साइन है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कहती बात समझ में आई? अब देखिए, यदि दूरी के साथ जो ताप घट रहा है वो एक ही समान घटे, यानी कि यूनिफॉर्मली घटे, तो क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ताप का मान थीटा वन है और यहाँ पर क्या है, थीटा टू है। यदि एक समान ताप घटेगा तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जो theta one minus theta two है अपॉन इन दोनों के बीच की जो दूरी है वो कितनी है, एल है, तो ये आ जाएगा अपॉन एल, ये हो जाएगा बराबर delta theta upon delta x के। ऐसा कब होगा, जब ताप में जो पतन है वो एक समान हो।
ठीक है, तो इतना समझ में आ गया। अब हम निकालेंगे कि ताप प्रवणता का मात्रक और विमा क्या होता है। तो चलिए, आपको यहाँ पर सूत्र दिया गया है, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इसका जो मात्रक है वो क्या होगा? तो क्योंकि यहाँ पर ये क्या है, ताप है, ताप की जो यूनिट है वो केल्विन होती है और यहाँ पर ये दूरी है तो केल्विन पर मीटर इसका मात्रक हो गया। यदि मैं विमा की बात करूं तो विमा क्या आ जाएगा, केल्विन की जगह आ जाएगा थीटा और मीटर कहाँ है, डिनोमिनेटर में है, यानी कि एल माइनस वन आ जाएगा, तो थीटा एल माइनस वन इसकी विमा हो गई। तो ये था ताप प्रवणता के बारे में। अब चलिए समझते हैं कि ऊष्मा चालकता का नियम क्या कहता है। तो ये देखिए, हमें दिया गया है, माना एक चालक छड़ की लंबाई L है, ये आपको लंबाई दिख रही है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल A है, ठीक है, तो इसका जो अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल होगा वो पूरी जो छड़ है उसमें कितना रहेगा, A रहेगा। अब देखिए, दो सतहों के तापक्रम थीटा वन व थीटा टू है, ये आपको दिख रहे हैं, और छड़ का वक्रीय भाग कुचालक पदार्थ से ढक देते हैं, यानी कि यहाँ पर हम इसकी जो सरफेस है, कर्व्ड सरफेस है, इसे इंसुलेटर, कुचालक पदार्थ मतलब ऐसे पदार्थ जो ऊष्मा को बाहर व्यर्थ ना होने दें, लिखा भी है जिससे ऊष्मा का क्षय ना हो। अब मान लीजिए कि हमने यहाँ से इसे ऊष्मा दी और वो ऊष्मा इस प्रकार से चलेगी इस छड़ के भीतर, ठीक है, और यहाँ से इस दिशा में चलेगी। क्या इतनी बात समझ में आती है? चलिए ठीक है। अब स्थायी अवस्था आने के बाद, स्थायी अवस्था मैं उम्मीद करती हूं आपको याद होगा, एक ऐसी अवस्था होती है जिसमें जो छड़ है उसके प्रत्येक अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल पर ताप का मान नियत रहता है। उस अवस्था को हम स्थायी अवस्था कहते थे। तो स्थायी अवस्था आने के बाद क्या होगा, एक सिरे से दूसरे सिरे तक यदि टी समय में हमें प्रवाहित ऊष्मा निकालनी होगी तो वो किस प्रकार से आएगी? यदि हम इस ऊष्मा को कह दें, यहां पर कह देते हैं क्यू कह दें, ठीक है, क्यू, तो ये आएगा क्यू बराबर K A theta one minus theta two गुणा टी अपॉन एल। यहाँ पर ए क्या है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, थीटा वन और थीटा टू आपको दिया ही गया है। टी समय बाद, जिस समय बाद हमें निकालना है वो, एल क्या है, छड़ की लंबाई, के यहाँ पर ऊष्मा चालकता गुणांक है। ये कैसे आया, ये इस प्रकार से निकाला जाता है कि जो ये ऊष्मा होती है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी किसके, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल के, ठीक है।
साथ ही साथ ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी ताप प्रवणता के, और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी कि कितने समय बाद निकालना है। फिर उसमें हमने जब प्रोपोर्शनल का साइन हटाएँगे तो हमें ये के मिल जाएगा जो कि एक कांस्टेंट है। के यहाँ पर क्या बताया मैंने आपको? ऊष्मा चालकता गुणांक। ठीक है, तो मैंने आपको ये सीधा ही बता दिया है, आपको यही काम आएगा। अब देखिए ये क्या थी, ये तो स्थायी अवस्था आने के बाद एक सिरे से दूसरे सिरे तक टी समय में प्रवाहित ऊष्मा थी। यदि मुझे यहाँ पर ऊष्मा प्रवाह की दर निकालनी हो तो ऊष्मा प्रवाह की दर का क्या मतलब हुआ, क्या आप लोग मुझे बता सकते हैं? क्योंकि अब आपको भी आ जाना चाहिए, हम लगभग एंड पर पहुँच गए हैं क्लास इलेवेंथ के, तो आपको आना चाहिए कि जब हम किसी चीज की दर निकालते हैं तो हम क्या करते हैं। तो यहाँ पर ऊष्मा प्रवाह की दर क्या आएगी, ये आ जाएगा Q अपॉन T। ठीक है, और ऊष्मा प्रवाह की दर को हम प्रदर्शित करते हैं किससे, कैपिटल H से। अब यहाँ पर आप क्या करेंगे, Q की जो आपने वैल्यू निकाली है ये पूरी की पूरी यहाँ पर रखेंगे अपॉन T, T से T कैंसिल हो जाएगा तो हमें फाइनली क्या मिल जाएगा, K A theta one minus theta two upon L. यानी कि जो ऊष्मा प्रवाह की दर है वो क्या आ गई, वो K A theta one minus theta two by L. यानी कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल के तथा ताप प्रवणता के। समझ में आया इतना? चलिए ठीक है। तो ये कब की बात हम कर रहे थे, ये हम कह रहे थे स्थायी अवस्था में। लेकिन अवस्था तो हमने कुल कितने प्रकार की देखी, दो प्रकार की देखी। स्थायी अवस्था के अलावा क्या दूसरी अवस्था आपको याद है? तो दूसरी अवस्था का नाम है परिवर्ती अवस्था। तो जब परिवर्ती अवस्था होगी तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, तो बताइए वहाँ पर हम क्या करेंगे। तो वहाँ पर जो ये आपको दिख रहा है Q बाई टी की जगह हम बात करते हैं d Q by D T की, क्योंकि ये हर पल क्या होगा, बदलता रहेगा। ये किसके बराबर आ जाएगा, minus K A D theta by D X के बराबर आ जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आई? तो ये बात रही स्थायी अवस्था और परिवर्ती अवस्था के बारे में। चलिए अब बात करते हैं कि जो ये के है यानी कि ऊष्मा चालकता गुणांक है, इसके बारे में कुछ बातें करते हैं। शुरुआत करते हैं कि इसका मात्रक क्या होगा। तो यदि मैं मात्रक की बात करूँ सीजीएस पद्धति में, तो जो ऊष्मा चालकता गुणांक है, ये देखिए मैं इसकी बात कर रही हूँ, तो इसका सीजीएस पद्धति में जो मात्रक है वो है कैलोरी पर सेंटीमीटर सेकेंड, और एमकेएस पद्धति में इसका मात्रक है किलो कैलोरी पर मीटर सेकेंड, और एसआई यूनिट है इसकी वॉट पर मीटर केल्विन। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखनी है। ये किसके बारे में बात है, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ। ये हमने यहाँ पर जो के है, के का मात्रकों की बात की है, ठीक है, अलग अलग पद्धति में। अब इसकी जो विमा होती है, जब भी हम मात्रक की बात करते हैं तो हम हमेशा ही विमा की भी बात करते हैं। तो इसकी जो विमा होगी वो क्या होगी, तो इसकी विमा होगी, देखिए, M L T minus three theta, ये इसकी विमा हो जाएगी, ये के की ही विमा है। अब हम बात करेंगे कि जो ये के है ये किन किन बातों पर निर्भर करता है। तो देखिए, जो के का परिमाण है वो पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है कि जो हमने छड़ ली है वो किस प्रकृति का है। ठीक है, इसके अलावा वे पदार्थ जिनमें ऊष्मा आसानी व शीघ्रता से प्रवाहित होती है ऊष्मा के सुचालक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सुचालक कहलाते हैं। और ध्यान दीजिएगा कि जो ऊष्मा के सुचालक होते हैं वहां पर के का मान कितना होता है? के का मान बहुत ज्यादा अधिक होता है और उसे हम इन्फिनिटी कहते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पर इसे लिख देती हूँ। तो यहाँ पर ये बात ध्यान रखनी है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि जो अच्छे सुचालक होंगे उनके लिए जो के है उसका मान इन्फिनिटी होगा। वहीं यदि हम बात करें अच्छे कुचालक की, अच्छे कुचालक मतलब जो खुद से ऊष्मा को प्रवाहित नहीं होने देते हैं। ठीक है, जैसे कि आपके घर में यदि कोई तवा होगा, है ना, जिसमें रोटी बनाते हैं, तो आपने देखा होगा कि उस पर अक्सर क्या होता है, लकड़ी का एक हैंडल दिया जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जब तवा गर्म हो तो उसका हैंडल गर्म ना हो और आप की जो मम्मी है या जो भी घर में खाना बनाते हैं, चाहे आप हो, आसानी से क्या करें, उसे पकड़ सकें। तो ऐसे जो कुचालक होते हैं उनके लिए के का मान कितना होना चाहिए? उनका मान होगा शून्य के बराबर। तो ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इतनी बात समझ में आई। अब देखिए, हमारे पास अगर हम दो धातुओं की बात करें, एक हो गए शुद्ध और एक हो गए मिश्र धातु। अब यदि मैं कहूं शुद्ध धातुओं की बात, तो ताप जब बढ़ाया जाता है तो शुद्ध धातुओं की जो ऊष्मा चालकता है वो घट जाती है। वहीं यदि हम मिश्र धातुओं की बात करें तो उनके ताप बढ़ाने पर क्या होगा, जो ऊष्मा चालकता है वो बढ़ जाती है। यानी कि ये एक ही तरीके की प्रॉपर्टी नहीं है, ये डिपेंड करता है कि जो हमारा मटेरियल है वो किस प्रकार का है, क्या वो शुद्ध धातु है या फिर वो मिश्र धातु है। ठीक है, तो यहाँ पर ये बात ध्यान रखने वाली है। क्या इतनी बात समझ में आई? ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो हमारा शरीर है, यानी कि जो मानव शरीर है, वो ऊष्मा का दुर्बल चालक है। ठीक है, परंतु विद्युत का सुचालक है।
ठीक है? ठीक है तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है कि हमारा शरीर है जो विद्युत का सुचालक है। ठीक है, यानी कि जो इलेक्ट्रिक करंट होता है उसका सुचालक है और जो ऊष्मा है, यानी कि हीट है, उसका दुर्बल चालक है। ठीक है, चलिए अब हम समझते हैं ऊष्मीय प्रतिरोध के बारे में कि ऐसी कोई चीज़ है जो ऊष्मा का क्या करती है, प्रतिरोध करती है। ठीक है तो चलिए अब हम इसके बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। तो इसे हम आर से प्रदर्शित करते हैं, ऊष्मीय प्रतिरोध। किसी पिंड द्वारा ऊष्मा प्रवाह का विरोध करना ऊष्मीय प्रतिरोध कहलाता है। ये तो इसके नाम से ही समझ में आ रहा है। अब देखिए, अब बात करते हैं इसके सूत्र की। तो आर क्या होता है? Theta one minus theta two upon यहाँ पर आएगा ऊष्मा प्रवाह की दर यानी कि एच। तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा theta one minus theta two. यहाँ पर हम रखेंगे एच की वैल्यू जो कितनी होती है, K A theta one minus theta two upon L होता है। तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएँगे, तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा एल अपॉन के ए। और ये क्या आ गया, ये आर का सूत्र आ गया। समझ में आया? ये हमने कुछ नहीं किया, आपको यहाँ पर ये बात ध्यान रखनी है, theta one minus theta two upon H, और उससे हमने ये निकाल लिया। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ऊष्मीय प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? तो इसका मात्रक हम यहीं से देखकर बता सकते हैं। ठीक है, तो इसका मात्रक हो जाएगा डिग्री सेल्सियस सेकेंड पर कैलोरी, या फिर और क्या हो सकता है, और हो सकता है केल्विन सेकेंड, ठीक है, पर किलो कैलोरी। क्या इतनी बात समझ में आई? और वहीं यदि मैं बात करूँ इसकी विमा की, तो इसकी विमा क्या हो जाएगी, इसकी विमा हो जाएगी m की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस टू, टी की पावर थ्री थीटा। तो यहाँ पर इस वीडियो में इतना ही था। मैं उम्मीद करती हूँ कि जो भी इस वीडियो में समझाया गया आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।